हेलो दोस्तों YouNEXT में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप सब जितने भी AgTA वाले सेलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं, यहाँ ध्यान देंगे। ये जो है एक रिमाइंडर वीडियो है जो कि ज्वाइनिंग के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप सबको मैं बता दूं, मैंने पिछले वीडियो में आपको जैसा कि बताया था कि जो मई मंथ में है डायरेक्टर जो है एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के, वो रिटायर होने वाले हैं और हमें किसी भी हाल में मई मंथ में ज्वाइनिंग ले लेना है। और ज्वाइनिंग अगर हमें मई मंथ में चाहिए तो उसके लिए हमें बहुत ही एक इंपॉर्टेंट स्टेप उठाना है, जो कि मैं आपको पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ। हमें मुख्यमंत्री तक अपनी बात पहुँचानी है, मुख्यमंत्री जी और राज्यपाल तक। तो हम लोगों को करना क्या है कि हम लोगों को भेजना है लेटर। तो आप ये देख सकते हैं, मैंने कर दिया शुरुआत, मैं जा कर के आज स्पीड पोस्ट कर आई हूँ। आप ये देख सकते हैं यहाँ पे इसी तरह से आपको इस तरह से स्पीड पोस्ट करना है। आप यहाँ पर देख लीजिए, आप इसको जूम करके देख सकते हैं। यहाँ पे एड्रेस है, सब कुछ दिया हुआ है। आप ये गवर्नर का भी और यहाँ पर चीफ मिनिस्टर ऑफिस का भी। और एक जो सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ ध्यान देने की है, इस तरह से जिस तरह से मैंने यहाँ पर AgTA 2018 joining mention किया है, आपको अपने स्पीड पोस्ट वाला जो एनवेलप है उस पर यहाँ पे बड़े-बड़े शब्दों में लिख देना है AgTA 2018 joining. यहाँ पे देख लीजिए जिस तरह से मैंने लिखा है। इस तरह के अगर उनके पास, आप खुद सोचिए 2000 लेटर जाता है उन गवर्नर के पास और चीफ मिनिस्टर के पास, तो इनके कान में जू रेंगेगा और ये जो है हम लोगों के ज्वाइनिंग के लिए यहाँ ऑर्डर देंगे और आयोग से बोलेंगे तो फिर आयोग जो है हमारा लिस्ट जारी करेगी, क्योंकि ऊपर से ऑर्डर नहीं है। मैं आपको कितनी बार बता चुकी हूँ ये बात, जब तक ऊपर से ऑर्डर नहीं मिलेगा आयोग लिस्ट जारी नहीं करेगी। और अगर हमें मई मंथ में ज्वाइनिंग नहीं मिलता है और न्यू डायरेक्टर आ जाते हैं तो उसके बाद आप खुद सोचिए ज्वाइनिंग बहुत लंबा खिंच जाएगा। तो इसीलिए आप लोगों को एक इंपॉर्टेंट स्टेप करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप सब जाइए, बस एक छोटा सा काम है, इस वीक में आप लोग सब लोग जितने भी कैंडिडेट्स हैं, जितने भी सेलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं, सब आप सब अपने आप से अपने आप के लिए ये काम कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि अगर आपने लेटर भेज दिया है तो मुझे आप कमेंट करके बताइए। और जब आप लेटर भेज देंगे तो प्लीज़ आप कमेंट करके बताइए, जिससे कि एक आइडिया लग सके कि कितने लोगों ने लेटर सेंड किया है। आप सबको मैं बता दूं, आज लगभग 50 से 100 लेटर इनके पास जाएंगे। जितने भी मेरे जानकारी में लड़कियां हैं और जितने भी मेरे फ्रेंड्स हैं वो लोग भेज रहे हैं। तो अब आपकी बारी है, मैंने तो अपना काम कर लिया, अब आपकी बारी है अपने ज्वाइनिंग के लिए। अगर मई में ज्वाइनिंग नहीं होता है किसी भी हाल में तो नए डायरेक्टर के आने के बाद उनको सारा प्रोसेस, सारा कुछ समझने में बहुत टाइम लग जाएगा और उसके बाद ज्वाइनिंग जो है बहुत लंबा खिंच जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आप भी जाके लेटर सेंड करेंगे और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.